किनोर के छितकुल में एक ट्रेकर की मौत, एक घायल ग्लेशियर पार करते समय पेश आया हाथसा उत्राखंट से किनोर के छितकुल में एक ट्रेकर की मौत, एक घायल ग्लेशियर पार करते समय पेश आया हाथसा उत्राखंट से किन्नोर की और ट्रैकिंग पर निकले तीन ट्रैकरों में से एक ट्रैकर की गिरने से मौत हो गई जबकि एक अन्यर ट्रैकर को गंभीर चोटे आई है घटना की जानकारी उस समय मिली जब एक ट्रैकर नरोत्तम ज्यान पश्रिमंगार सहित तीन पोटर सुरक्षित किन्नोर जिला के छितकुल पहुँचे सुष्रा मिलते ही आई टी बीपी पुलिस समीत होंगार के 35 सदस्ती अदल रेस्ट्यू के लिए रवाना हो गया घटना की पुस्ट्री करते हुए SDM कलपा डॉक्टर मेजर शशान गुपता है बताया कि तीन प्रेकर्स छे पोटरस के साथ 2 सितंबर को उत्राखन के लेवडी से किन्नोर के छितकुल की और ट्रेकिंग पर निकले थे ट्रेकिंग के दौरान रास्ते में ग्लेशियर पार करते हुए रोपिंग के दौरान एक ट्रेकर सुजोई दुवे की गिरने से मौत हो गई जबकि एक अन्य ट्रेकर सुब्रतो विश्वास को गंभीर चोट लगी है इस समय तीन पोटर म्रतक और चोटल हुए ट्रेकर के साथ विमलोग पास में रुके हुए हैं यह सभी ट्रेकर बंगाल के बताए जा रहे हैं एज़ियम कलपा एवं जिला परियतन अधिकारी डॉक्टर मेजर शेशांग गुप्ता निवताया की घटना की सूचना मिलते ही आईटी वीपी पुलिस सहित होमकार्ड के 35 सदस्तिय दल को रेस्क्यू के लिए घटना इसकल पर रवाना कर दिया गया है आज देश शाम तक छितकुल पहुँचने की उमीद है उत्राखंट से किनौर के छितकुल में एक ट्रेकर की मौत एग घायल क्लेशियर पार करते समय पेश आया हाथसा उत्राखंट से किन्नोर की और ट्रैकिंग पर निकले तीन ट्रैकरों में से एक ट्रैकर की गिरने से मौत हो गई जबकि एक अन्यर ट्रैकर को गंभीर चोटे आई है घटना की जानकारी उस समय मिली जब एक ट्रैकर नरोत्तम ज्यान पशिमंगार सहित तीन पोर्टर सुरक्षित किन्नोर जिला के छितकुल पहुँचे सुश्रा मिलते ही ITBP पुलिस समीत होंगार के 35 सदस्ती अदल रेस्ट्यू के लिए रवाना हो गया घटना की पुस्ट्री करते हुए SDM कलपा डॉक्टर मेजर शशान गुपता ही बताया की तीन प्रेकर्स छे पोर्टर के साथ 2 सितंबर को उत्राखन के लेवडी से किन्नोर के छितकुल की और ट्रेकिंग पर निकले थे ट्रेकिंग के दौरान रास्ते में ग्लेशियर पार करते हुए रोपिंग के दौरान एक ट्रेकर सुजोई दुवे की गिरने से मौत हो गई जबकि एक अन्य ट्रेकर सुब्रतो विश्वास को गंभीर चोट लगी है इस समय तीन पोटर म्रतक और चोटिल हुए ट्रेकर के साथ विमलोग पास में रुके हुए हैं यह सभी ट्रेकर बंगाल के बताए जा रहे हैं SGM कलपा एवं जिला परियतन अधिकारी डॉक्टर मेजर शशांग गुप्ता ने बताया की घटना की सुच्छना मिलते ही ITVP पुलिस सहित होमगार्ड के 35 सदस्तिय दल को रैस्क्यू के लिए घटना इसकल पर रवाना कर दिया गया है आज देश शाम तक छितकुल पहुँचने की उमीद है